हेलो फ्रेंट आपका बहुत-बहुत सब्सक्राइब है आपके आपनी यूट्यूब चैनल यूट्यूब दवसिश में हैं आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बतने वाले हैं आप अगर एक लोन लेना चाहिए हैं चाहे ओ होम लोन हो या फिर एडिकेशनल लोन हो या फ हारे कुछ हम इस वीडियो में आपको step by step देने वाले हैं फ्रेंट वीडियो को आगे बारने से पहले हमेसे की तरह आप से करेंगे एक रिक्वेस्ट कि आप अगर हमाई चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेट कलर बटन पे क्लिक करके आप हमाई चै सबसे पहले देख पाएंगे तो फ्रेंट कीना समयगा आप हमाई चैनल अभी सब्सक्राइब कर लेजिए और फ्रेंट आप हमें फॉलो भी कर सकते गूगल प्लास फेस्बुक और ट्विटर से तो फ्रेंट चलिए चलता है वीडियो की तरफ प्रेंट यह पर सबसे पहले आपको इस वेपसेट को ओपन कर लेना है इस वेपसेट का लिंक हमारी डिस्टेशन बॉक्स में हम दे रखे आप वासे इसको डारेक्ट ओपन कर पहेंगे फ्रेंट यह वेपसेट ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस पकर से दिखाई देगा और यह पर देखिए ल क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपके सामने अगले पेज ओपन हो जाएगा इस पेज में आप देख सकते हैं यह पर जो रेट आप इंटरेस्ट है जो स्टार्डिंग लोन पे इंटरेस्ट है वो 10.99% है उसके बाद इस पेज को थोड़ा नीचे स्कॉल करेंगे तो यह आप देखिए लिख है यह माई केलकूलेटर कर सकते हैं कि आपको कितना लून चाहिए और उस सारे कुछ आप यह से जान सकते हैं और फ्रेंट यह पर सबसे आच्छी बात तो यह है कि अगर आप इस company से loan लेते हैं तो आप दूसरे company की loan के साथ यह पर compare कर सकते हैं किया आपको ingest देना परेगा, कितने दिन के लिए देना परेगा और आपका जो processing price है वो कितना देना परेगा और वो सारे कुछ आप यह पर compare कर सकते हैं उसके बात front यह पर हम आपको बता देते हैं कि इस loan को लेने के लिए आपके पास क्या क्या डोकुमेंट होना चाहिए तो यह पर सबसे पहले तो आपका आधर काट होना चाहिए उसके बात आपका जो pen card है वो pen card चाहिए और पिसले six month का bank statement चाहिए और आपका दो कपी फोटो चाहिए अगर यह सारे डोकुमेंट्स आपके पास है तो आपको यह loan बहुत ही easily मिल जाएगा और front यह पर सबसे important बात यह है कि आपका जो civil score है यह civil score बहुत ही अच्छा होना चाहिए अगर आपका civil score अच्छा नहीं है तो आपको यह loan नहीं मिलेगा और front यह पर हम आपको और एक important बात बता देते हैं कि अगर आप इस company से loan लेते हैं तो इस company के जो time and condition है वो अच्छी तरह से पर लेजिए उसके बाद ही इस company से loan लेजिए अगर front आप इस company के बारे में अधिक जन करी लेना चाता है तो आप इस page को नीचे scroll करेंगे तो यह पर दिखी एक phone number दे रखें simply आप इस phone number पर phone करके इस company के बारे में अधिक जन करी ले सकता है अगर front आप mail करना चाता है तो आप यह आप दिखी एक mail address है आप mail भी इस address में कर सकते हैं और फ्रेंट इस company का एक mobile app भी है अगर आप इस app को download करना चाते हैं तो नीचे देखी एक Google Play Store का option है simply आप यह पे click करके इस company का जो loan app है इस app को download कर सकते हैं और आप वह से इस loan के लिए apply कर सकते हैं तो फ्रेंट यही थी एक छोटी सी जानकरी आपके लिए कि आपको वह loan का से मिलेगा और किस पकर से मिलेगा तो फ्रेंट आशाकरते हैं यह जानकरी और यह वीडियो आप लोग को आच्छा लगा है अगर फ्रेंट आपको apply करना पर कई पर कुछ दिक्कत होता है तो आप हमें comment box में comment कर सकते हैं हम आपको आगले वीडियो में दिखा देंगे कि किस पकर से आपको apply करना है तो फ्रेंट thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में